सांप या सर्प पृष्ठवंशी सरीसृप वर्ग का प्राणी है। यह जल तथा थल दोनों जगह पाया जाता है। इसका शरीर लंबी रस्सी के समान होता है जो पूरा का पूरा स्केल से ढका रहता है। सांप के पैर नहीं होते हैं। यह निचले भाग में उपस्थित घड़ारियों की सहायता से चलता फिरता है। इसकी आंखों में पलकें नहीं होती, ये हमेशा खुली रहती हैं। सांप विषैले तथा विषहीन दोनों प्रकार के होते हैं। इसके ऊपरी और निचले जबड़े की हड्डियां इस प्रकार की संधि बनाती है जिसके कारण इसका मुंह की थैली होती है, जिससे जुड़े दांत तेज तथा खोखले होते हैं, अतः इसके काटते ही विष शरीर में प्रवेश कर जाता है। दुनिया में सांपों की कोई 2500 से 3000 प्रजातियां पाई जाती हैं। इसकी कुछ प्रजातियों का आकार 10 सेंटीमीटर होता है जबकि अजगर नामक सांप 25 फीट तक लंबा होता है। सांप मेढक, छिपकली, पक्षी, चूहे तथा दूसरे सांपों को खाता है। यह कभी कभी बड़े जंतुओं को भी निगल जाता है। सरीसृप वर्ग के अन्य सभी सदस्यों की तरह ही सर्प शीतरक्त का प्राणी है, अर्थात यह अपने शरीर का तापमान स्वयं नियंत्रित नहीं कर सकता है। इसके शरीर का तापमान वातावरण के ताप के अनुसार घटता या बढ़ता रहता है। यह अपने शरीर के तापमान को बढ़ाने के लिए भोजन पर निर्भर नहीं है, इसलिए अत्यंत कम भोजन मिलने पर भी यह जीवित रहता है। कुछ सांपों को महीनों बाद भोजन मिलता है तथा कुछ सर्प वर्ष में मात्र एक बार या दो बार ढेर सारा खाना खाकर जीवित रहते हैं। खाते समय सांप भोजन को चबाकर नहीं खाता है, बल्कि पूरा का पूरा निकल जाता है। अधिकांश सर्पों के जबड़े इनके सिर से भी बड़े शिकार को निगल सकने के लिए अनुकूलित होते हैं। अफ्रीका का अजगर तो छोटी गाय आदि को भी निगल जाता है। विश्व का सबसे छोटा सांप थ्रेड snake होता है, जो कैरेबियन सागर के सेंट लुसिया, मार्टिनिक तथा बारबाडोस आदि द्वीपों में पाया जाता है। वह केवल 10 से 12 सेंटीमीटर लंबा होता है। विश्व का सबसे लंबा सांप रेटिकुलेटेड पैथोन जालीदार अजगर है, जो प्राय 10 मीटर से भी अधिक लंबा तथा 120 किलोग्राम वजन तक का पाया जाता है। यह दक्षिण पूर्वी एशिया तथा फिलीपींस में मिलता है।